नमस्कार दर्शकों, एक बार पुनः हाजिर हूं मैं आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे एक नई पाम की वीडियो के साथ। दोस्तों, अगर हम इस पाम को एक नज़र करते हैं तो देखिएगा, सबसे पहले इसमें जो है ग्रहों का प्रभाव तो पड़ ही रहा है, उंगलियों का प्रभाव भी जो है इस हथेली में पड़ रहा है। देखिए, और जो ये हमारी उंगलियां होती हैं ना, किसी न किसी ग्रह से संबंध रखती हैं, और ये ग्रह से जब संबंध रखती हैं और जिस स्थिति में ये होती हैं उसका प्रभाव नेगेटिव अवस्था में है तो नेगेटिव पड़ता है, अगर पॉजिटिव अवस्था में है तो पॉजिटिव जो है हमें पड़ता है हमारे जीवन काल में। वहीं उंगलियां जिस भी हिसाब से हों, ग्रह अगर उसका अपोजिट हो, मानी उंगलियां जो है हमें जीवन में जो है संघर्ष दे रही है, ऐसी स्थिति में खड़ी है, मगर जो ग्रह है वो बेहतर स्थिति में खड़ी है, तो दोनों का तालमेल जो है बैठ जाएगा और जो ग्रह की स्थिति है उस हिसाब से जीवन में फल मिलेगा। यदि उंगलियां भी नेगेटिव हैं और जो ग्रह की स्थिति है हमारे कुंडली में हो या हमारी हथेली में हो, कमजोर और रुष्ट अवस्था में बैठा हुआ है, तो उसका परिणाम भी जीवन काल में नेगेटिव ही होगा। अब हम इस सुंदर हथेली का विश्लेषण करते हैं। उससे पहले आप लोगों से हृदय की गहराइयों से मैं आप लोगों का आभार व्यक्त करता हूं। क्यों? क्योंकि आप ही लोगों के सहयोग के कारण, आप ही लोगों के आशीर्वाद और प्यार और स्नेह के कारण हमारा जो GO vlogs है, जो पामिस्ट्री का चैनल है, लगातार ऊंचाइयों को छू रहा है। चाहे व्यूज के मामले में हो, चाहे लाइक के मामले में हो, चाहे कमेंट के मामले में हो, आप लोग पीछे नहीं रह रहे हैं, लगातार सहयोग करते जा रहे हैं। और इसमें अगर कुछ कमियां हैं उनको भी मुझे अवगत करा रहे हैं समय समय पर कि आप ऐसा काम करें तो इसलिए चैनल जो है आपका बढ़ता जाएगा, हम आपका सहयोग करते जाएंगे। बहुत सारे व्यूअर्स हैं, लिखते हैं, पर्सनली भी लिखते हैं, कोई व्हाट्सअप कर लेता है कि सर आप इस तरह से करिएगा, कोई मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के देता है आप इस तरह से कर लीजिएगा, मैंने इतने लाइक करवा लिए हैं, इतने लोगों को शेयर करवा लिया है, इस तरह से आप इसका कर लीजिएगा, इस तरह से बोल लीजिएगा, तो ये अच्छा लगता है। कोई सजेशन देता है और अच्छा सजेशन देता है, अच्छा लगता है, बहुत सुंदर लगता है।
बहुत बढ़िया लगता है। आप लोग लाइक भी कर रहे हैं, शेयर भी कर रहे हैं, वॉच भी कर रहे हैं, इससे बड़ी चीज़ जो है मेरे लिए कुछ नहीं है। दूसरी बात है, उन लोगों से भी मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा जो देखते तो हैं पर उनका सब्सक्राइब नहीं कर रखा है चैनल। देखिए, जब ये वीडियो चल रही है, इसके नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, आपको वो बटन दबाना है। साथ में घंटे का आइकन होगा, उसको भी दबाना है, ऑल कर लेना है। सबसे पहले महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए पामिस्ट्री से संबंधित आपको हर वीडियो में कुछ न कुछ नया जरूर मिलेगा, क्योंकि हमारे पास हमेशा ओरिजिनल हथेलियाँ आती हैं। जो रियल हथेलियाँ होती उन्हीं का हम जो है विश्लेषण करके, उन्हीं की खोज करके उसमें कुछ नई नई रेखाएं आ जाती हैं, ग्रह की चाल अलग अलग हो जाती है, तो वो चीज़ आपको बताने की हम कोशिश करते हैं। आप लोग भी हमेशा नयापन देखते हैं। तो अब इस हथेली को हम देखते हैं। देखिएगा, इस हथेली में एक चीज़ सबसे प्रथम दृष्टि में हम देखते हैं तो दो चीज़ें इसमें मुख्य तौर पे दिखाई दे रही है। देखिए, सबसे पहले अगर हम उंगलियों की बात करते हैं तो उंगलियों में जो है ये हमारी तर्जनी हुई, ये हमारी कनिष्ठा हुई, ये हमारी अनामिका हुई। बीच की जो ये उंगली है जिसको मिडिल फिंगर कहते हैं, जिसको मध्यमा कहते हैं, उसकी तरफ जो है ये झुक रही हैं। और जो शनि का ये पर्वत है, ये शनि की उंगली है, ये शनि का पर्वत है, वो बहुत कमज़ोर, बहुत रुष्ट अवस्था में बैठा हुआ है, बहुत ही कमज़ोर अवस्था में बैठा हुआ है। तो ऐसी दशा में उंगलियों की अगर बात करें तो जीवन काल में जो इंगित कर रहा है व्यक्ति एकांतवासी, कई बार दुखी, शांत, यानी जीवन काल में खुशियों में कमी देखने को मिल रही है। वहीं देखोगे आप, आपका जो है शनि रुष्ट अवस्था में है, बहुत ज़्यादा कमज़ोर अवस्था में, हद से ज़्यादा कमज़ोर अवस्था में। जब भी शनि इस तरह से कमज़ोर अवस्था में हो जाए और इसमें एक दूसरे को रेखाएं जो है काटते हुए आ जाए, जीवन काल में एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो भी डिसीजन लेंगे, जो भी निर्णय लेंगे, उनको बड़े सूझबूझ करके अपने से बड़ों को अच्छा जो आपको जो है सलाह देता हो, चाहे आपकी वाइफ हो, चाहे आपकी मदर हो, चाहे आपके फादर हो, चाहे बड़े भाई हो, चाहे अच्छा दोस्त हो, उससे सलाह ज़रूर लें। अगर कोई बड़ा काम कर रहे हैं, बड़ा निर्णय ले रहे हैं, आपका एक गलत निर्णय आपकी बहुत बड़ी धन हानि करवा सकता है और आपको ऐसी जगह फंसा सकता है, उभरना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि शनि बकरी अवस्था में अगर आता है, सबसे पहले नौकरी पे अटैक करता है। ये नौकरी का मालिक होता है, मैंने पहले की वीडियो में भी बताया है।
देखिएगा, इसका एक सिंपल चीज है, अगर आप कुंडली नहीं मालूम आपको और हथेली भी आपको दिखाना नहीं चाहते और पता भी नहीं हो पा रहा है, तो ये मिडिल फिंगर है, इसके ही नीचे के भाग को हम शनि पर्वत कहते हैं। यदि आपको विशेषतर नौकरी पाने में हो, नौकरी करने में हो या नौकरी बदलने में हो, मुश्किल हो रही हो, तो शनि ग्रह की इस स्थिति को हमें देखना चाहिए। ज्योतिष में जो नौकरी है ना, वो पूरी तरह से इसी शनि महाराज जी के अंडर में है। जातक को नौकरी कैसे मिलेगी, आपको कब मिलेगी, किन दशाओं में मिलेगी और किन स्थितियों और परिस्थितियों में मिलेगी, इसके पीछे जो मुख्य ग्रह होता है ये हमारे शनि भगवान होते हैं, शनि देवता होते हैं। हालांकि आपके कारोबार के लिए, इंडिपेंडेंट प्रोफेशन के लिए हमारा जो ये बृहस्पति है ना, ये बृहस्पति जिम्मेदार होता है, और नौकरी वाले मामले के लिए आपका ये शनि जिम्मेदार होता है, ये वाला शनि। जब हथेली में या कुंडली में आपका शनि बेहतर ना हो तो ऐसे दशा में नौकरी में विशेषतर पाने में या नौकरी करने में समस्याओं की संभावना बहुत अधिक बढ़ जाती है। और ऐसी दशा में व्यक्ति को नौकरी पाने में और नौकरी करने में, अगर नौकरी लगा हुआ है मगर करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। अगर आपका शनि इस तरह से रुष्ट अवस्था में हो, गड़बड़ है, तो ऐसी दशा में आप अगर नौकरी पा भी जाएं, नौकरी कर भी रहे हो, तो नौकरी आप कर नहीं पाएंगे और बार-बार नौकरी में बदलाव होने की संभावना बहुत ज़्यादा बन जाएगी। तो देखिए दूसरी सबसे बड़ी बात ये करता है, जीवन में नेगेटिव प्रभाव डालता है। भाग्य रेखा भी यहीं पे आती है, तो कहीं ना कहीं भाग्य की अवस्था में भी ये गड़बड़ कर लेता है। नौकरी तो छीनता ही है, आर्थिक मामलों में भी जो है ये डाउनफॉल करवा लेता है व्यक्ति का। दो चीज़ें हमने जान ली इसमें, एक तो उंगलियों, उंगलियां क्या कह रही हैं, जीवन काल में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी रहेगी। दूसरी बात ये क्या कह रहा है कि नौकरी के मामला हो, बिजनेस का मामला हो या धन का मामला हो या स्वास्थ्य से संबंधित मामला हो, संघर्ष की स्थिति रहेगी। कब तक? अब धन के मामले में विशेष देखो, जब आपका जो है ये तर्जनी और ये मध्यमा, इसके बीच में इस तरह का गैप हो, छिद्र बहुत बड़े रूप में दिखाई दो, तो 35 वर्ष तक इसका फॉर्मूला है, 35वें वर्ष तक धन के मामले में संघर्ष रहता है। 35वां वर्ष क्रॉस कर लिया आपने तो आपकी प्रगति बहुत सुंदर तरीके से होती है, बहुत ही बढ़िया तरीके से। अब उंगलियां दूसरी चीज क्या कह रही है, उंगलियां दूसरी चीज कह रही है, पहले गुरु पर्वत की ओर चले, क्योंकि ये इस तरह से है, धन का भाव जो है गुरु पर्वत है, ये भी साधारण अवस्था में दिखाई दे रहा है, साधारण भाव में बैठे हुए हैं। आत्मसम्मान की कमी रह सकती है, थोड़ा सचेत रहने की आवश्यकता भी है। माता पिता के साथ विचारों में एकता होनी मुश्किल हो सकती है और कहीं ना कहीं जीवन में वो सुख नहीं मिल पा रहा है। सीधी सी बात है, गुरु की आवश्यकता सबको है और गुरु एक सर्वश्रेष्ठतम ज्ञान है। इस अवस्था में गुरु आपको साधारणता दे रहा है, सामान्य व्यक्तित्व दे रहा है। हाँ, हंसमुख स्वभाव रहेगा और देखा जाए तो दयालु और परोपकारी होंगे। आर्थिक पक्ष आपका आगे बहुत अच्छा रहने वाला है, बहुत सुंदर रहने वाला है। यश प्राप्ति के लिए आपके मन में सदा झुकाव जो है बना रहेगा। स्वतंत्रता और नेतृत्व की चाह रखने वाले होंगे। अब तुम्हारा तीन महत्वपूर्ण जो ग्रह है ना और जो उंगलियां हैं, जीवन के सार को पूरी तरह समझा रही हैं। आपका सूर्य भी जो है कमजोर स्थिति में बैठा हुआ है। ये क्या करता है, ये नौकरी कर रहे हो या व्यवसाय कर रहे हो, ये उसको विस्तार देता है। वर्तमान समय में आप कितनी भी मेहनत कर लो, कितना भी परिश्रम कर लो, उस मेहनत उस परिश्रम का पूरा श्रेय आपको नहीं मिल पा रहा है, पूरा श्रेय नहीं मिल पा रहा है, पूरा क्रेडिट नहीं मिल पा रहा है। चाहे नौकरी कर रहे होंगे, चाहे व्यवसाय कर रहे होंगे, उसमें जो है और कोई भी काम कर रहे होंगे, उस काम का पूरा श्रेय पूरा क्रेडिट तो नहीं मिल पा रहा है। हाँ, छोटा काम हो बड़ा काम हो, बड़ी मुश्किल से पास होता है या पास होते होते रह जाता है। अब उंगली क्या कह रही है, अब ये पैंतीसवें वर्ष के ऊपर की क्या स्थिति रहेगी ये भी बता दूं आपको। ये देखो, आपकी सूर्य की उंगली लंबवत बहुत लंबी है, अच्छी खासी लंबाई लिए हुई है और इस तरफ मुड़ा हुआ है। धन और ऐश्वर्य के प्रति और सम्मान के प्रति, यश के प्रति सदा मन में झुकाव रहेगा।
धन के प्रति जो है बहुत ज़्यादा मन में जो है ख्याल रहेगा और धन के लिए जो है काफ़ी मेहनत भी आप करोगे। और दूसरी बात है, मान सम्मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति जो है निश्चित तौर पे होगी। समाज में सम्मान बना रहेगा, यश की प्राप्ति होगी, यशस्वी होंगे और धन और ऐश्वर्य भी आपके पास बहुत सुंदर मात्रा में आएगा, बहुत ही अच्छी मात्रा में आएगा और बहुत संघर्ष के बाद अचानक बहुत बड़ी सफलता आपकी हथेली में लगेगी। आपके जीवन में अचानक जो है मोड़ आएगा। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये आपके ग्रह कह रहे हैं। और अभी क्या कह रहे हैं, अभी जो है पैंतीसवें वर्ष तक जो है आपको हर मामले में, चाहे नौकरी हो, चाहे धन का मामला हो, चाहे किसी भी चीज़ का मामला हो, विशेषतर आर्थिक मामले में संघर्ष की स्थिति रहेगी। अब आपका बुध क्या कह रहा, बुध की उंगली इस ओर झुकी है। व्यक्ति अपने काम अगर करता है तो उसमें चतुराई होती है और ऐसे लोगों के अंडर में काम करने वालों की संख्या बहुत अधिक होती है। तो सीधा सीधा है, या तो सरकारी नौकरी में जाएंगे जिस तरह से ये हथेली ये उंगली बता रही है, या तो आपका अपना बिजनेस होगा। प्राइवेट नौकरी अभी बता नहीं रहा है आपका हथेली, अभी कर भी रहे होंगे, मगर जो आपका एम है, जो आप निश्चित तौर पे एक जो है स्थिर अवस्था में आएंगे, उस अवस्था की मैं बात कर रहा हूँ। प्राइवेट नौकरी एक स्थिर अवस्था नहीं है आपकी। आप या तो सरकारी नौकरी में जाएंगे जैसे ये उंगली बता रही है, या तो आप जो है अपना बिजनेस करेंगे। ये दो उंगलियां जो है इस ओर इंगित कर रही है। और अभी नौकरी के मामले हो, आर्थिक मामले में हो, या शारीरिक मामले में हो, या मानसिक मामले में हो, आपका शनि आपको बहुत ज़्यादा पीड़ा दे रहा है। दूसरी बात, आर्थिक स्थिति पैंतीस वर्षों से पहले तक चाहे कितना भी कर लो आप, थोड़ा सा संघर्ष आपके जीवन में बना ही रहेगा। बहुत सुंदर उपाय इन दोनों चीज़ों का दूंगा, निश्चित तौर पे करिए, बहुत सुंदर फायदा आपको जीवन में मिलेगा। बहुत अच्छा फायदा जो है आपको जीवन में मिलने जा रहा है, बहुत ही सुंदर करके देखिएगा। सरल उपाय है, सुंदर तरीके से करिएगा। देखिए अब चलते हैं आपके अंगूठे की ओर। इच्छा शक्ति बेहतरीन है जीवन में कुछ करने की, और उससे भी बड़ी आपकी तर्क शक्ति है। अपनी बातों को दूसरों को समझाने में माहिरता हासिल होगी। लॉजिकल तरीके से अपनी बात रखेंगे और अपने हितों के प्रति भी जो है बहुत संभल कर रहने वाले व्यक्ति हैं। हितों की रक्षा करने में दक्षता हासिल है।
यहाँ पे एक सुंदर चिन्ह बन रहा है। अपनी कमाई से अपने घर का जो है सपना निश्चित तौर पे जो है पूरा होगा। अब देखें ग्रह स्थिति। ग्रह स्थिति क्या कह रही है? ग्रह स्थिति आपकी बहुत सुंदर है। शुक्र का पर्वत बहुत बढ़िया है और अंगूठे के नीचे के इस भाग को हम शुक्र पर्वत कहते हैं। इसके बारे में मेरे सभी दर्शक जानते हैं। कला है, सौंदर्य है, सुंदरता है, इन्हीं सभी चीज़ों के लिए और सुखद जीवन के लिए हथेली में इसका इस तरह से पुष्ट और सुंदर होना बहुत ज़रूरी होता है। भौतिक सुख का हम इससे देखते हैं और ये भी देखते हैं कि फैशन में कितना रुझान है, नए कपड़ों में, नए तरीके की चीज़ों में जो आजकल लेटेस्ट चलन में है। साथ साथ ये हमारे परिवार का भी कारक होता है, दाम्पत्य जीवन का सुख भी इसी से देखा जाता है और भद्री स्थान भी कहते हैं भाई बहन का। अगर आप देखोगे आपका शुक्र बहुत सुंदर है। पैंतीस वर्षों के बाद जीवन में जो लग्जरी का स्वाद है वो बेहतरीन हिसाब से आपको मिलेगा। विलासितापूर्ण जीवन आप जिएंगे। वाहन का, अच्छी लग्जरियस मकान का सुख आपको निश्चित ही मिलेगा। सुंदर है शुक्र पर्वत उभार लिए है। आप तेजस्वी होंगे और आपका जो चेहरा होगा वो भी बड़ा सुंदर रहने वाला है। सुंदरता और आकर्षण आपके अंदर विद्यमान होंगे और हर परिस्थिति को हंसते हंसते झेलने की क्षमता भी आपके अंदर आएगी। अपने को मेंटेन रहेंगे रखेंगे, अपने व्यक्तित्व को संभाल के रखेंगे, सज धज के रहेंगे और कहीं चकाचौंध रहेंगे। जो ग्लैमर होता है जीवन में वो वो सुंदर रहेगा। बहुत सुंदर है, बहुत बढ़िया आपका शुक्र पर्वत है, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। मगर शनि, सूर्य और कहीं ना कहीं देखा जाए आपका बृहस्पति कमजोर भाव में बैठे हुए हैं, जिसके कारण जो भी दिक्कतें वर्तमान में आ रही हैं इन्हीं वजहों से आ रही है। आपका निम्न मंगल देखा जाए तो निम्न मंगल भी आपका बहुत सुंदर अवस्था में। देखिए इसमें पता नहीं चल रहा, अगर यहाँ पे क्रॉस की स्थिति है तो थोड़ा प्रॉपर्टी का मामला हो, वाद विवाद का मामला हो, इससे थोड़ा दूर रहें, भाइयों से झगड़ा हो सकता है। अगर ये कट का निशान है तो क्रॉस है तो पूरी तरह से, और कोर्ट कचहरी का आपका मामला बन सकता है। इस और थोड़ा जो है ध्यान रखने की ज़रूरत है। अगर नहीं है तो ऐसा कोई चीज़ नहीं होगी। पूरा नहीं दिख रहा इसलिए कंफर्म नहीं कह सकता ये है कि नहीं है। दूसरी चीज़ अगर देखें, ये बहुत सुंदर पुष्ट अवस्था में है, एनर्जेटिक स्वभाव होगा, पराक्रम बहुत सुंदर होगा आपके अंदर, स्फूर्ति होगी, ऊर्जावान होंगे। थोड़ा सा ज़्यादा उभार लिए है तो छोटी-छोटी बातों पे भी गुस्सा आ सकता है, क्रोधी स्वभाव रह सकता है, थोड़ा कंट्रोल में रहिएगा। हाँ, अगर हम आपकी जीवन रेखा को देखते हैं, जीवन रेखा इस तरह से सीधा पीछे की ओर जा रही है। जीवन में निरंतर उन्नति है संघर्ष के साथ, क्योंकि ये ग्रह आपके संघर्ष देते हुए नजर आ रहे हैं। इनका देखो, जीवन रेखा जहां से शुरू होती है, जिन जिन ग्रहों से वो मिलाप करती है उन उनके गुण जो है जीवन रेखा पे आते हैं। वर्तमान में मंगल के गुण आ रहे हैं तो पराक्रमी रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे। बृहस्पति के गुण आ रहे हैं, बृहस्पति कमजोर भाव में है, साधारण व्यक्तित्व दे रहा है। मगर शुक्र के गुण आ रहे हैं तो परिवार के प्रति व्यक्ति समर्पण की भावना रखेगा और परिवार का भरपूर साथ ऐसे व्यक्ति को मिलेगा और जीवन में निरंतर प्रगति के योग बनेंगे। एक शाखा जो है चंद्रमा की तरफ जा रहा है। चंद्रमा के जब गुण आते हैं तो चंद्रमा से हम यात्राओं को देखते हैं, धर्म स्थान है, कल्पनाओं को भी देखते हैं। सबसे बड़ी चीज है लंबी और सुखद यात्रा का भी आपको जीवन में मौका मिलेगा। हो सकता है विदेश यात्रा भी आपको निश्चित है, होगी ही होगी जीवन में, चाहे किसी भी तरह हो, पैंतीसवें के बाद हो, चालीसवें के बाद हो, पर जीवन में जो है अच्छी और भली यात्रा आपके जीवन में है। थोड़ा सा एक रेखा जो है ये नेगेटिव भाव में यूं आ रही है, थोड़ा सा बाह्य आकर्षण विपरीत के प्रति ज़्यादा रह सकता है। जो सेक्स की भावना है, वो विचार है, वो ज़्यादा जो है रह सकते हैं। इसके लिए जो है शुक्र के उपाय कर लीजिएगा, उससे बहुत सुंदर जो है आपको फायदा देखने को मिलेगा। दूसरी बात अगर यहाँ पे करें, यहाँ पे जो है एक दो जो है बहुत सुंदर चिन्ह बनते हुए नजर आ रहे हैं। अगर देखोगे आप तो इस तरह के मछली के चिन्ह भी बनते हुए नजर आ रहे हैं। ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी और सुखद यात्रा जो है आपको देंगे। ये सूर्य की ओर है, ये बुध की ओर जा रहा है, तो हो सकता है जो आपका व्यापार हो आने वाले टाइम में वो विदेशों तक भी फैल सकता है और आपका लगातार विदेशी दौरा हो सकते हैं। और क्रिएटिव होंगे व्यक्ति। मछली का कहीं भी चिन्ह हो, पूरे हाथ में कहीं पे भी, सबसे पहला काम करता है मछली का चिन्ह व्यक्ति को क्रिएटिव बनाता है। दूसरा काम करता है ये केतु के क्षेत्र में होने से व्यक्ति धार्मिक प्रवृत्ति का होता है। तीसरा ये काम कर रहा है, इसका जो सीधा मुंह है, जो नज़र पड़ रही है वो बुध पे पड़ रही है। और बुध होता है एक तो व्यक्तित्व को बढ़ाता है, दूसरा भौतिक सुख संसाधनों में वृद्धि करता है, तीसरा ये जो है आपका व्यापार का क्षेत्र होता माना जाता, विशेषकर व्यापार में वृद्धि करता है। और व्यक्ति को बुढ़ापे काल में अचानक धन की प्राप्ति होती है, केवल अपने कमाए हुए, अपने इन्वेस्ट किए हुए पैसों से, बाहर से नहीं। तीसरा, चौथा अगर बात करें तो ऐसे व्यक्ति को पैतृक संपत्ति का अच्छा खासा लाभ मिलता है। ये तो हुई इस तरह के ये चिन्ह बन रहे हैं। अब एक चिन्ह इधर से भी आ रहा है, मणिबंध से। व्यक्ति को जब ये भाग्य की लकीर प्रबल अवस्था में अपना फल देना शुरू करती है तो व्यक्ति को अचानक बहुत बड़े धन लाभ की ओर ये ले जाती है और व्यक्ति को अचानक ही बहुत बड़ा लाभ जो है मिलने की संभावना बन जाती है। अब यहाँ पे भाग्य रेखा अगर हम देखें, भाग्य रेखा इस तरह से आपकी जारी है, अभी मलिन स्थिति में है, ये अच्छी होगी तो पैंतीसवें वर्ष के बाद हो। मगर यहाँ पे देखेंगे हम एक थर्टी प्लस के बाद एक चौंतीसवें वर्ष में ये रेखाएं काट भी रही हैं। थोड़ा सा चौंतीसवें वर्ष में हुआ और तीस इकतीसवें वर्ष में हुआ। सजग रहिएगा, थोड़ा ये मानसिक परेशानियां आपको दे सकती हैं। कहीं ना कहीं धन भाव में अगर कहीं आपने पैसा फंसा दिया तो वो पैसा वापस आना बहुत मुश्किल हो सकता है। इस तरह की ये जो है चिंताएं आपके जीवन में ला सकता है। बहुत बड़ी कोई परेशानी जीवन काल में नहीं रहेगी, क्योंकि राहु का प्रभाव कुछ ना कुछ करता है। और इस तरह से भाग्य रेखा कमजोर हो तो आर्थिक मामले में थोड़ा कठिनाइयों का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। मस्तिष्क रेखा अगर हम आपकी देखते हैं, मस्तिष्क रेखा व्यक्ति की बहुत सुंदर है, क्रिएटिव होंगे। फिलहाल की स्थिति देखें तो किसी न किसी आर्ट में, किसी न किसी कला में आपका मन डूबा रहेगा, मगर चिंतातुर स्वभाव भी बना रहेगा, चिंताएं भी लगी रहेंगी, क्योंकि मस्तिष्क जो है चंद्रमा से युक्त बना रहा है। एक बहुत बढ़िया रेखा है, अभी नजर पड़ रही मेरी, ये रेखा अगर अपना फल देने बैठ गई तो व्यक्ति को अरबों में जो है अर्निंग होती है, कईयों करोड़ों में ऐसी रेखा है। पर अभी जो है इसका कोई फल जो है आपको मिले ना मिले, ये बात की बात है। मगर निश्चित तौर पे ये रेखा अगर बलवती हुई तो आप यकीन मानिएगा, जब पैंतीसवें वर्ष को आप पार कर लोगे और इन ग्रहों की स्थिति जो है ठीक हो जाएगी, बलवती हो जाएगी, तो व्यक्ति को ये रेखा आ रही है उच्च मंगल से लेके और सूर्य तक ये अक्षुण कुबेर रेखा इसको कहते हैं। अक्षुण कुबेर रेखा, ऐसी कुबेर रेखा ये है कि व्यक्ति को जब एक बार धन देना शुरू कर लेती है तो व्यक्ति का धन का भंडार कभी रुकता नहीं है। और ऐसे व्यक्ति जो है अपने नहीं कई पुश्तों के लिए जो है धन अर्जित कर जाता है। मगर बीच में ध्यान रखिएगा, इसमें कोई रेखा इसको काट न ले, कोई रेखा इसमें कोई तिल चाहे लाल हो चाहे काला हो आ ना जाए। अगर आता है, विशेषकर ध्यान रखिएगा, आता है तो उसके सुंदर उपाय करना तुरंत चालू कर लीजिएगा। और ये रेखा वाले व्यक्ति जो है अपने जन्म स्थान से दूर प्रगति करते हैं, डेवलपमेंट करते हैं, उन्नति करते हैं और विदेश यात्रा भी करते हैं और कई बार विदेशों में सेटल हो जाते हैं। और सेटल न हो, यहाँ रोजगार करें तो विदेशों से किसी न किसी रूप से इन लोगों के पास अच्छा खासा धन आने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और 101% ऐसे लोगों को विदेशों से अच्छा खासा धन आता है। अक्षुण कुबेर रेखा बहुत कम लोगों की हथेली में होती है, अभी पुष्ट अवस्था में नहीं आई है। लगभग लगभग पैंतीसवें वर्ष के बाद सुंदर तरीके से ये आपको दिखनी शुरू हो जाएगा और इसका प्रभाव बहुत सुंदर तरीके से होगा। मगर घर के अपने जन्म स्थान से दूर व्यक्ति तरक्की करेगा और विदेशों से भी अच्छा खासा धन मिलेगा। सावधानी रखनी ये है कि अगर इसमें किसी तरह से कट आता है तो आघात की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ऐसे व्यक्तियों को नशा नहीं करना चाहिए। अगर करते भी हैं, नशा अगर करते हैं तो चाहे वो अपना ही कितना ही खास हो, अपने फैमिली को छोड़ के किसी के साथ नशा न करें, या करें तो अकेले में हल्के रूप में करें, नहीं तो बहुत बड़ा आघात इन लोगों के साथ हो सकता है। और इस रेखा में कभी कट आए, तिल आए तो सावधान हो जाए, उसका उपाय समय रहते जो है कर लीजिएगा। ये बहुत बड़ी अक्षुण कुबेर की रेखा है, कईयों करोड़ में ऐसा व्यक्ति के पास धन आता। आप आज कैसी भी स्थिति है, भले ही आज वो व्यक्ति मजदूरी कर रहा हो, आज इस व्यक्ति के इस ये व्यक्ति जो है दस पंद्रह लोगों के नीचे काम कर रहा हो, मगर आने वाले टाइम में ये रेखा जैसी बलवती होती है, इसके बलवती होने पे और इन ग्रहों का सही प्रभाव, उत्तम प्रभाव पड़ने पे व्यक्ति जितने लोगों के नीचे काम करता है उतने सौ कर्मचारी अपने अंडर में रखता है। ऐसे कंपनियों का ये व्यक्ति मालिक होता है।
किसी रूप में भी इस व्यक्ति के पास बहुत सुंदर और कईयों करोड़ रुपये में धन आता है। आज चाहे इसके पास एक रुपया है नहीं है, वो बात अलग होती है, मगर ये रेखा अपना प्रभाव निश्चित तौर पे जीवन काल में देती है। मगर ये रेखा संघर्ष भी देती है, ये रेखा आलस्य भी देती है। अगर ये लोग आलस्य में घिर गए इसके नेगेटिव प्रभाव से, तो ये लोग कोई प्रगति नहीं कर पाते हैं, कोई डेवलपमेंट जीवन में नहीं कर पाते हैं। इस रेखा का कोई महत्व नहीं रह जाता है। मगर इन लोगों ने अपने को संभाल लिया, अपने को जो है अपने काम के प्रति जुझारूपन ला दिया, तो निश्चित तौर पे अरबों की संपत्ति ये लोग अर्जित करते हैं। बहुत सुंदर रेखा है और इस रेखा के अलावा किसी और रेखा को बताने की जरूरत शायद नहीं हो। अब बात करते हैं धन संपत्ति की बात करें तो एक रेखा होती है, उसे कहते हैं भाग्य की रेखा। इस तरह की अगर रेखा हो, लंबी रेखा हो, कलाई से लेके और शनि के पर्वत तक चली जाए, बहुत सुंदर अवस्था में हो और शनि उत्तम अवस्था में आ जाए, तो व्यक्ति धन, व्यापार और वाहन के सुख से ओतप्रोत होता है। उसके सुख से व्यक्ति हमेशा जो है सुखी रहता है। अगर देखा जाए तो आपकी हथेली में यहाँ पे एक मछली का भी चिन्ह बनता हुआ नजर आ रहा है और शुक्र की तरफ मुँह किए हुई है। बहुत सुंदर लक्षण है ये, बहुत सुखद और धार्मिक यात्रा भी होगी और बिजनेस क्लास की भी आपकी यात्रा ये दिखा रहा है। आपका जो है चंद्रमा भी बहुत सुंदर है, अच्छी सोच जो है आपकी रहेगी, पॉजिटिव सोच होगी, छल कपट से दूर रहेंगे। मंगल आपका बहुत सुंदर है और भाग्य की एक लकीर यहाँ तक भी शायद आ रही है। अगर यहाँ से देखें तो ये राहु की लकीर है, मंगल पे जा रही है। मंगल पे जाके आदमी को मंगल के गुण बढ़ाती है ये। थोड़ा सा नशे और गुस्से से दूर रहे, किसी काम में एकदम हाइपर ना होए, ये आपके लिए अच्छा नहीं होगा। इसका मैं सुंदर उपाय दूंगा, उपाय जरूर करिएगा। मंगल बहुत सुंदर है आपका, पराक्रमी रहेंगे, साहसी होंगे और निडरता रहेगी हमेशा मन में, मन हमेशा अटक रहेगा चाहे कैसी भी परिस्थिति हो। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी पूरी हथेली का विश्लेषण कर लिया है। तीन चार चीज़ें इसमें विशेष रूप से आई हैं। एक तो पैंतीसवें वर्ष तक आर्थिक मामले में संघर्ष रहेगा। दूसरी, शनि थोड़ा बकरी है, गड़बड़ रुष्ट अवस्था में है, तो नौकरी हो या व्यवसाय हो उस मामले में अड़चन रहेगा। भाग्य स्थान भी है तो भाग्य के मामले में भी कमजोरी स्थिति रहेगी। सूर्य छोटा काम हो बड़ा काम हो बड़ी मुश्किल से होता जाएगा और काम का फैलाव अभी नहीं है। बुध आपका थोड़ा सा मध्यम है, अगर अपना व्यापार कर रहे हो अभी मध्यम स्थिति में है। एक अक्षुण जो है कुबेर रेखा है, वो बहुत सुंदर जो है धन आपके जीवन में देगी। आपका शुक्र भी बहुत सुंदर है, विलासिता हमेशा रहेगा। अभी साधारण व्यक्तित्व दे रहा है आपका बृहस्पति। इसके बाद भी कुछ रह जाता है, आप मुझे व्हाट्सअप जरूर करें और जो उपाय दे रहा हूँ विधि के अनुसार जरूर करिएगा, बहुत सुंदर फायदा आपको जीवन काल में मिलने वाला है।